क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन। क्या कह रहा है, find the middle term of the following AP। मतलब इस एपी के बीचों बीच कौन सी टर्म है वो मुझे बतानी है। देखो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कैसे करेंगे बस फंडे पे बने रहना। हमें क्या क्या दिया हुआ है, सबसे पहले इसमें हमें फर्स्ट टर्म दी हुई है कितना, ए इक्वल टू कितना है 16, सी ओ 6, ए कितना है 6, यही होती है मेरी फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म ही ए होती है। और कॉमन डिफरेंस डी दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, तो इसको निकालना पड़ेगा कॉमन डिफरेंस। तो कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं, कॉमन डिफरेंस मतलब d equal to कैसे निकालते हैं, तो देखो d निकालने का क्या तरीका है, इसमें से इसको माइनस, मतलब 13 माइनस 6 is equal to इसमें से इसको मतलब 20 माइनस 13। तो यहाँ से d कितना आ गया, d equal to 7 equal to 7, मतलब ये सेम आना चाहिए, ठीक है। अगर सेम नहीं आ रहा है तो आपने कैलकुलेशन मिस्टेक की है। मेरे पास a पता चल गया और d पता चल गया। अगर मैं इसमें किसी तरीके से नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लूँ, मतलब n की वैल्यू निकाल लूँ, तो मेरा काम हो जाएगा। तो देखो हमें an भी दिया हुआ है, an कितना दिया हुआ है, an बोल लो या l बोल लो, दोनों का मतलब एक ही है, वो कितना है 216। तो हमें फार्मूला पता है, क्या फार्मूला पता है जी, an equal to a plus n minus 1 into d। तो देखो an कितना है मेरे पास, ये रहा 216, तो 216 इक्वल टू a कितना है, a ये रहा 6 प्लस n नहीं पता है, n minus 1 और d कितना है 7। तो यह देखो ये 6 इधर आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा 216 minus 6 is equal to n minus 1 into 7। तो यहाँ से कितना आ जाएगा 210 equal to n minus 1 into 7। अब ये 7 कहाँ जाएगा अपॉन में, तो 210 अपॉन 7 इक्वल टू n minus 1। तो यहाँ से ये पूरा पूरा कट जाएगा, कितना आ जाएगा 30, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा ये 30 प्लस 1, इस 1 को इधर भेज दो तो कितना आ जाएगा ये n। तो यहाँ से n कितना आ गया, n equal to 31। मतलब इसमें टोटल अगर n की वैल्यू मेरी इवन आए, वो कह रहा हूँ ओड आए, n की वैल्यू अगर ओड आए तो इसके बीचों बीच कितनी टर्म होगी, देखो 16 टर्म होगी। कैसे निकाला मैंने, अगर n की वैल्यू ओड आए तो इसमें 31 ओड में प्लस 1 कर दो और अपॉन 2 कर दो, तो कितना आ जाएगा ये 32 अपॉन 2 मतलब 16। तो मतलब 16वें नंबर की जो टर्म होगी वो मेरी बीचों बीच वाली टर्म होगी, मतलब इस एपी के बीच में आएगी बिल्कुल। अब उस सर उस वैल्यू को कैसे निकालेंगे, तो देखो ये मुझे पता चल गया कि भाई n है, मतलब जो मिडिल टर्म होगी वो 16वें नंबर की होगी, तो उसको कैसे निकालेंगे वो मुझे पता है a16 is equal to a plus 15 d। Sir ये कहाँ से आया, देखो ये इस फार्मूले से आया, इस वाले फार्मूले में, इस वाले से। यहाँ पे n की जगह 16 रख दो, तो देखो 16 रखने पे क्या आएगा 16, और a पता ही नहीं है तो 16 माइनस 1 15 d वही लिखा। अब a तो मुझे पता है, यहाँ पे a कितना है 16, वो 6 प्लस 15 इंटू d कितना निकाल चुका हूँ मैं, d ये रहा मेरा, d कहाँ है ये रहा 7, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ये 6 प्लस 15 सत्ते 105, तो ये कितना आ जाएगा 111, मतलब कितना आ गया ये जो मेरी बीचों बीच टर्म होगी वो कितनी आएगी 111। तो यही इसका आंसर है। और इसका और आसानी से तरीका बता रहा हूँ, एक लाइन में आप चुटकियों में कैसे कर दोगे, इन दोनों को ऐड कर दो, देखो एक लाइन में इन दोनों को ऐड करके डिवाइडेड बाई 2 कर दो, मेरा आंसर आ जाएगा। देख लो चाहे एक लाइन में विद इन सेकंड में कैसे आंसर आ रहा है। तो 216 प्लस 6 अपॉन 2, तो कितना आ जाएगा ये 222 अपॉन 2, मतलब 111, यही मेरा आंसर है। देखो वही आया आंसर। तो ये शॉर्टकट ट्रिक है बिल्कुल एक नंबर की, मतलब अगर एमसीक्यू में आ जाए तो तुरंत ऐसे करना है आपको, और अगर लॉन्ग क्वेश्चन में करना है तो लॉन्ग का ये तरीका है। बहुत अच्छे से नोट डाउन करना, ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आता है और ये मिडिल टर्म वाले क्वेश्चन बच्चों को समझ में नहीं आता, स्ट्राइक ही नहीं करता कि इसको करे कैसे। तो अच्छी लगी वीडियो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना कि जैसे मैं कोई नई वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत प्यारे क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।